नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel look perfect. मैं हूँ रोली और आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं फैशन, ब्यूटी और डीआईवाई से रिलेटेड वीडियोस। आज मैं लेके आई हूँ कुछ ऐसे ज़रूरी कपड़े जो कि ठंडी के मौसम में आपके पास ज़रूर होने चाहिए। तो आइए शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ ज़रूर बोलूँगी कि अगर आपको वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ प्लीज़ भर भर के अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको जो चीज़ बताने वाली हूँ कि इस तरीके की जो वुलन टी शर्ट होती हैं, मेरे हिसाब से जो वुलन टी शर्ट है वो आपके पास होनी ही चाहिए। कुछ इस तरीके से मेरे पास जो वुलन टी शर्ट है बहुत सारी हैं, लगभग लगभग हर कलर की हैं। लाइक येलो है, वाइट है, ब्लैक है, ये मैंने ब्लू पहना हुआ है। इस तरीके की जब टी शर्ट आपके पास होती है कहीं आने जाने में, जैसे कहीं आपको मार्केट जाना है डेली वेयर में या फिर आपको घर में ही पहनना है, सबसे पहले तो ये बहुत ज़्यादा स्मार्ट लगती है और आपको बहुत ज़्यादा वार्म रखती है। जैसे कि ये जो है ये मेरी ब्रांडेड है। आप इस टाइप की जो टी शर्ट है हाई नेक वाली, अगर आप चाहें तो आपको ऑनलाइन बहुत ही ईजिली मिल जाएगी। इसका जो वूल है ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही वार्म रखता है। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब बहुत कम विंटर्स पड़ता है तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा विंटर्स पड़ता है, जैसे ऊपर से आपने कोई हैवी जैकेट पहन रखी है, लॉन्ग कोट आपने पहन रखा है या फिर हैवी जैकेट पहन रखी है, तो उसके नीचे से आप इसको एज अ टी शर्ट पहन सकते हैं। ये आपको नीचे से अच्छे से वार्म रखेगा और प्लस इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगता है। तो ये कई सारा मैंने टी शर्ट रखा हुआ है, नीचे से कोई ना कोई आप बॉटम में कोई भी डेनिम पहन लीजिए या फिर कोई जैगिंग पहन लीजिए। ज़्यादातर मैं ब्लैक कलर की एक जैगिंग पहनती हूँ, वो मुझे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगती है। और कहीं भी आप जा सकते हैं, कभी भी, जैसे मान लीजिए ये टी शर्ट मैं घर पे पहन के रखती हूँ और ऐसे चाहूँ तो मैं कहीं आ जा भी सकती हूँ। तो ये मेरे पास बहुत सारे कलर में है, वाइट है और ये आप देख सकते हैं कि ये जो है इसका भी, इसका वी नेक है, इसका नेक भी है, ये अभी उल्टी की हुई है। और ये वाली जो है ये हाई नेक है, ये भी वी नेक है और एक दो ऐसे बोट नेक में भी है मेरे पास। आपने मेरे वीडियो में देखी होगी, येलो कलर की है, ब्लू कलर की। तो ये हो गई। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जो डेनिम जैकेट्स होती हैं, डेनिम जैकेट्स आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। डेनिम जैकेट्स बहुत ज़्यादा आपको ठंडी से नहीं बचाएगी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा स्मार्ट लुक आता है इससे। आप इसको नीचे से कोई आपने टी शर्ट पहन रखा है या इस टाइप की भी अगर आप नीचे चाहें तो जैसे ठंडी से बचने के लिए ये पहन सकते हैं और ऊपर से थोड़ा सा स्मार्टनेस के लिए आप ये पहन सकते हैं। मेरे पास ये ब्लैक भी है और ब्लू भी है मेरे पास, बट ब्लू मैंने कहीं रखा होगा। तो इस तरीके की है कुछ, इस पर ये फ्लावर्स बने हुए हैं, ये काफ़ी अच्छा लगता है। हालांकि थोड़ा सा मेरे ये टाइट होने लगा है, बट फिर भी कोई बात नहीं, वैसे भी हम बटन तो बंद करते नहीं हैं। तो कुछ इस तरीके का चीज़ मैं आपको ये चीज़ बताऊंगी कि इस तरीके का जो जो हाथ से बुना हुआ जो स्वेटर होता है, मेरे हिसाब से ये ज़रूर होना चाहिए आपके पास। ये कुछ इस तरीके का है, आप देख सकते हैं पर्पल एंड वाइट कॉम्बिनेशन में ये इस तरीके का। और ये मेरा जो एक कहते हैं ना कि सबसे फेवरेट वाला जो आपके पास होता है, ये कुछ इस तरीके का। ये जैसे ये टी शर्ट है, इसी तरीके से टी शर्ट टाइप मैंने बनाई हुई है और ये मैंने अपने हाथों से बुनाई की हुई है। और ये मेरी जो फेवरेट कुछ कपड़े होते हैं उनमें से एक है। और इसका जो पर्पल और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन है ना, ये लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और ये खूबसूरत लगता है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। प्लस जो हाथ की बुनाई से बुने हुए स्वेटर होते हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा वार्म रखते हैं और आपको बहुत ज़्यादा ठंडी से बचाते हैं। चाहे तो डेनिम के ऊपर से भी पहन सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसको नीचे से पहन के ऊपर से लॉन्ग कोट वगैरह डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और बहुत ही ज़्यादा वार्म होता है ये। तो इस तरीके का कुछ इसका डिज़ाइन है और मेरे पास इसमें बहुत सारे मैंने ऐसे टी शर्ट बनाई हुई है अपने लिए। तो हो गया ये थर्ड। फोर्थ मैं आपको बताऊंगी कुछ इस तरीके की कुर्तियाँ हैं, जैसे कि ये कुर्ती है मेरी, ये भी वुलन कुर्ती है और इस तरीके की कुछ है ये फ्रॉक टाइप, कुछ इस तरीके से। इस तरीके की कुर्ती आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। कुर्ती यहाँ पे इसमें मैं नीचे कोई भी पैंट या फिर कुछ भी पहन लेती हूँ, ऊपर से मैं एक स्कार्फ ले लेती हूँ। आपने बहुत सारी वीडियो में आपने मेरी ये कुर्ती देखी होगी, ये बहुत ही प्यारी लगती है। ये मेरे घुटने तक आती है और बहुत ज़्यादा अच्छी है ये। देख सकते हैं आप इस तरीके की कुर्ती। आप चाहें तो बिल्कुल स्ट्रेट कुर्ती भी ले सकते हैं। मेरे पास भी स्ट्रेट कुर्ती एक दो पड़ी होंगी, बट मैं उसको पहनती नहीं हूँ। मुझे बेसिकली जो वुलन वाली स्ट्रेट कुर्तियाँ होती हैं उसमें थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि मैं उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती हूँ, तो मैं इसलिए नहीं पहनती। बट अगर आपके पास अच्छी, आपके ऊपर अच्छी लगती है तो आप पहन सकते हैं। तो इसलिए मैं जो ज़्यादा जो एकदम स्ट्रेट वाली होती हैं, जो इस तरीके की नेक वाली कुर्तियाँ होती हैं, वो मैं थोड़ा सा कम पहनती हूँ। मेरे पास एक दो पड़ी होंगी बट मैं पहनती नहीं हूँ। तो एक इस तरीके से है। नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगी, ये तो आपके पास होना ही होना चाहिए, चाहे आपके पास कुछ हो या ना हो। विंटर में अगर आपके पास ये नहीं है तो बिल्कुल समझ लीजिए कि आपके पास कुछ भी नहीं है गाइस। आपके पास कुछ इस तरीके का जो लॉन्ग श्रग है, ये एक श्रग है मेरा, इसको भी आपने मेरी बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा। ये बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग है, आप इसका समझ लीजिए बिल्कुल एक रज़ाई है ये। इसको बहुत सारे लोग बोलते हैं कि तुम्हारी रज़ाई है जो कि तुम हमेशा लेके साथ में चलती हो, तो ये ऐसी मेरी रज़ाई ही है। और इसकी इस इतना ज़्यादा मोटा है, बहुत ज़्यादा थिक फैब्रिक में है ये, बहुत ज़्यादा थिक है इसका वूल। और ये बहुत ज़्यादा मेरे बिल्कुल बहुत ज़्यादा लंबा है, बहुत ज़्यादा लंबाई इसकी है। इसको मैंने लिया था पंजाब से, जब मैं पंजाब में रहती थी तभी मैंने इसको लिया था। छः से सात साल आठ साल हो गए इसको लिए मुझे। और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा भारी है ये और बहुत ज़्यादा लंबा है।
कुछ इस तरीके से इसको पहन लेते हैं। आप इसको साड़ी पे भी पहन सकते हैं, सूट पे भी पहन सकते हैं। आप इसको ऐसे ही अगर आपने कोई डेनिम वगैरह पहनी है, ऊपर से नीचे से टी शर्ट पहनी है, ये भी टी शर्ट पे भी आप पहन सकते हैं, नीचे से पहनी है। और ख़ासकर जब बहुत ज़्यादा ठंडियाँ रहती हैं उस टाइम पे भी आप इसको पहन सकते हैं। और अगर कम ठंडी है तो आप ऐसे ही नीचे आपने कोई स्लीवलेस या फिर कुछ भी पहना हुआ है, ऊपर से जस्ट डाल के कहीं चले गए। खासकर मैं जब स्कूटी वगैरह चलाती हूँ तो उसमें ये बहुत ज़्यादा काम आता है, किसी भी साइड से <laughs> हवा नहीं लगती है, तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट मैं आपको बताने वाली हूँ ये जो कोटी है, जैसे कि एक कोटी हमारे पास ज़रूर होनी चाहिए, एक दो इस टाइप की मेरे पास कई सारी कोटी हैं, तो इस तरीके की कोटी आपके पास ज़रूर होना चाहिए। ये कोटी हालांकि ये भी लॉन्ग है, मेरे पास ज़्यादातर आप जो स्वेटर देखेंगे वो लॉन्ग देखेंगे। लॉन्ग स्वेटर का दो तीन फ़ायदा होता है, जैसे कि एक तो ये होता है कि उसमें ठंडी कम लगती है, इसमें दूसरी चीज़ ये होती है कि जैसे इसका जो लुक होता है ना थोड़ा सा अच्छा लगता है, थोड़ा सा स्मार्ट लुक देता है। और बाकी ये भी है कि अभी जो शॉर्ट जो कुर्ते या फिर शॉर्ट जो स्वेटर्स चलते थे उनका अभी फैशन नहीं है, लॉन्ग स्वेटर्स ज़्यादा ट्रेंड में है, तो इसलिए मेरे पास ज़्यादातर स्वेटर शॉर्ट भी मैंने रख दिए हैं उठा के। तो ये कुछ इस तरीके से कोटी है जिसमें यहाँ पे पॉकेट लगा हुआ है इस तरीके से। और इसको मैंने अभी बहुत कम पहना है, एक ही दो बार पहना है। इसको भी अब जैसे अगर आप साड़ी वगैरह वेयर करते हैं तो उस पर पहन सकते हैं, जीन्स पे भी पहन सकते हैं, कोई ऐसी वो नहीं है। आप इसको सूट्स पे भी पहन सकते हैं, मल्टीपर्पज़ है ये। और इसका जो ऊन है ये बहुत ही अच्छा है। तो इसको भी पंजाब से लिया था मैंने। मेरे पास सारे जो भी वुलन कपड़े हैं वो सब पंजाब के ही हैं, क्योंकि मैं वहीं पे रहती थी। और यूपी में तो आपको पता होगा कि इतनी ठंडी पड़ती भी नहीं है कि इतने भारी भारी स्वेटर आप पहनो। हाँ, अगर हम लोग कहीं बाहर जाते हैं तो इनकी ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट मेरे पास ये भी एक कोटी है जो कि बहुत लंबी चौड़ी है, आप देख सकते हैं, ये भी मेरे बिल्कुल घुटने तक आती है। और मतलब मैंने मेरे पास जितने भी स्वेटर होंगे सबसे ज़्यादा अगर मैंने कुछ पहना है तो ये पहना है, या तो फिर ये वाला श्रग पहना है। बाकी ये टी शर्ट वगैरह तो डेली वेयर में पहनती हूँ, बट मैं स्वेटर की अगर बात करूँ तो सबसे ज़्यादा मैंने ये वाला और ये ब्लैक वाला पहना है, बस यही दोनों में कहीं भी जाना होता है। और सारे कपड़े तो मेरे विंटर्स में निकलते भी नहीं हैं। तो ये कुछ इस तरीके से है, इसमें भी यहाँ पे पॉकेट दिया हुआ है। और ये भी मेरा पंजाब से लिया था मैंने, कुछ इस तरीके से कॉलर नेक है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि विंटर्स में जितने भी आप कपड़े लें कोशिश करें कि वो कॉलर वाले नेक हों या फिर हाई नेक हों। तो इस तरीके का नेक्स्ट ये है। और इसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक इस तरीके का आप स्वेट शर्ट या फिर ऐसा कुछ ज़रूर रखें, जैसे कि अगर आप कहीं मॉर्निंग वॉक वगैरह पे जा रहे हैं या फिर ऐसे ही कहीं आप मान लीजिए जा रहे हैं, तो ये कुछ इस तरीके का स्वेट शर्ट्स होनी ही चाहिए आपके पास, स्वेट टी शर्ट। तो एक ये है। और नेक्स्ट आपके पास ये तो होना ही चाहिए, जैसे कि अगर आप कहीं लॉन्ग टूर पे जा रहे हैं या फिर कहीं ऐसे, और इसमें आप अंदर एक स्कार्फ जो है या फिर स्टॉल आप लगा लीजिए। इस तरीके का जो लॉन्ग कोट होता है, ये कोट बहुत ही ज़्यादा जब ठंडियाँ होती हैं उन टाइप उस लॉन्ग कोट अगर आपके पास नहीं है तो बेकार है। इस टाइप का एक लॉन्ग कोट होना चाहिए और ये बहुत ही ज़्यादा भारी है, बहुत ज़्यादा हैवी है और प्लस ये मेरे बिल्कुल मुझे ढक देता है ये कोट। तो इस तरीके का एक कोट आपके पास होना चाहिए। इसको हमने लिया था एफबीबी से और ये मेरा लगभग चार से पाँच साल पहले मैंने लिया था। एफबीबी में कपड़े आपको पता है कि अच्छे ही मिलते हैं कभी-कभी, तो इस तरीके का ये है और ये भी अच्छा लगता है काफ़ी। कुछ इस तरीके का लुक है इसका। ये आपके पास एक ज़रूर होना चाहिए। अगर आप जैसे कहीं घूमने जा रहे हैं या फिर कहीं आप आप अगर ठंडी जगह पे जा रहे हैं तो उस टाइम पे ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपको पूरी ठंडी से बचाता है। या फिर जनवरी फरवरी की जो ठंडी पड़ती है उसमें भी अगर आप कहीं ऐसे अपनी सिटी में ही कहीं अगर आप घूमने जा रहे हैं जैसे मान लीजिए, तो थोड़ा सा काम आता है या वैसे भी अच्छा लगता है। तो कुछ इस तरीके का आपके पास होना चाहिए। और नेक्स्ट है ये फुग्गे वाली जैकेट। तो ये कुछ इस तरीके की जैकेट है और ये जैकेट मैं आपको बता दूँ कि ये मैं ले आई थी अपने भाई के लिए लेके आई थी, लेकिन उसको ये आई नहीं, उसको बहुत ज़्यादा ढीली पड़ रही थी और मैं इसको लेके आई थी सिलीगुड़ी से लेके आई थी। तो फिर सिलीगुड़ी से लेके आई थी तो वहाँ तो रिटर्न कर नहीं सकते थे, इसको बहुत ज़्यादा ढीली पड़ रही थी, तो इसको मैं अपना खुद यूज़ करने लगी। इसमें पीछे कैप है, बट कैप अभी हमने निकाल के रखी हुई है कहीं। तो इस तरीके की काफ़ी अच्छी लगती है ये इस तरीके की। तो ये फुग्गी फुग्गी वाली जो जैकेट होती है, खासकर जब मैं स्कूटी चलाती हूँ ना, जब ज़्यादा दूर मुझे कहीं जाना होता है स्कूटी चलाते हुए, तो ये बहुत ज़्यादा काम आती है। इसमें हवा बिल्कुल भी नहीं जाती है, तो इस टाइम पे काम आती है। और पीछे से कैप भी रहता है तो बहुत मस्त लगती है ये, बहुत अच्छी लगती है। तो ये है कुछ एक। और ये पता है आपको कैमरे में उतना अच्छा इसका कलर नहीं आ रहा है, ऐसे इसका कलर बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। तो ये है कुछ ठंडियों के कपड़े होते हैं जो आपके पास ज़रूर होने चाहिए। और इनमें से अगर आपके पास आधे कपड़े भी हैं तो आप कहीं भी जाने के लिए तैयार हैं। और समझ लीजिए आपके पास ठंडियों में बहुत सारे कपड़े हैं। और सच बताऊं तो इनमें से बहुत सारे कपड़े मेरे ठंडी में निकलते भी नहीं हैं और मैं बहुत कम ही कपड़े क्योंकि पहनती हूँ घर पे, तो मैं बिल्कुल भी वुलन कपड़े नहीं पहनती हूँ। कहीं अगर बाहर जाती हूँ शॉपिंग करने या कहीं तो ही थोड़ा बहुत पहनती हूँ। और यूपी में उतनी ज़्यादा ठंड होती भी नहीं है कि आप इतने सारे कपड़े निकाल के रखें। पंजाब में मैं जब रहती थी तो बहुत सारे कपड़े पहनने पड़ते थे क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है। बट फिर भी अब इतने हैं तो अभी मैं इसको फिर से कुछ बेड में डाल देने वाली हूँ। और अभी तो बहुत सारे हैं, मैंने बस आपको एक एक दो दो दिखाए हैं, अभी तो बहुत सारे कपड़े हैं। तो बस यही थे। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो इतनी सी हेल्पफुल लगी होगी। अगर इतनी से भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ ऐसे ही किसी यूज़फुल वीडियो में। और अगर हाँ कोई भी रिक्वेस्ट या फिर कोई सजेशन है आपको चैनल के लिए तो प्लीज़ एक बार कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Love you all.